हेलो दोस्तों, मैं निक्की जेन आपका शौटकट किचन में स्वागत करती हूँ आज मैं लेके आई हूँ आपके सामने बहुत ये रिफ्रेशिंग सा ड्रिंग जिसे पी कर हमें पूरा ताज़गी सा महसूस होता है और इस ड्रिंग का नाम है मिंटी वाटरमिलर लेमोनोट ये बनाने में बहुत ही असान होता है तो चलिए दोस्तों अब हम इसे बनाना सीखते हैं आईए आपसे पहले हमें मेसिका जार लेना है ये मैंने तरबुस काटके रखे हैं जितना पॉसिबल हो हुआ अप उसका बीच बाहर निकाल ले और इसे हमें डाल देना है, बीज रहेंगे तो चलेगा, कोशिश करें ज्यादा से ज्यादा बीज निकालने का, अब हम इसमें एट करेंगे, एक लेमन का मैंने जूस लिया है, कुछ पोधीना पत्ति, मिंट का फ्लेवर ही अलगाता है, यह हमने 2 टीस्पून शुगर लिया ह यह आप अपने हिसाब से आइट करें, अगर तर्बूज बहुत मिटा है, तो वह नहीं लें और स्किप भी कर सकते हो, यह आपके उपर है, पर जैसे अभी थोड़ा कम मिठा तर्बूज आ रहा है, तो हमने 2 टीस्पून शुगर लिया है, इसमें इसमें आइट करेंगे, 1 4 टीस्पून जीरा पाउडर, सेकावा, भुनावा जीरा पाउडर, 4 टीस्पून काली मिर्ची, यह थोड़ा कम भी एडिक कर सकते हो, 1 फोग से, इसमें आड करेंगे, 1 फोग टीस्पून काला नमक, बस हमने इसमें अच्छे से बिलकुल ग्राइंड कर लेना है, मिक्से मे यह हमने पीसकर रेडी कर लिया है, हमें इसे चानना नहीं है, अच्छे से ग्राइंड करके यहां ले आना है, अब हम इसे सर्फ करेंगे, यह बहुत ही टेस्टी होता है और रेफ्रेशिंग होता है पीने में, देखें, यह रेडी हो गया है, हमने कुछ तरबूज के तुक मिन्ट लिफ्स इसमें लगा देना है, यह हमारा रेडी हो गया है, कोई भी पार्टी हो दोस्तों, हम इसे फटाफट से बना सकते हैं, यह बहुत ही रेफ्रेशिंग सा ड्रिंक होता है और सब इसे बहुत पसंद करते हैं, तो इसलिए आप लोग से जरूर से ट्राइ करें, अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो, तो मेरे रेसिपी को लाइक और शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, थैंक यू